20 जुलाई से शुरू हुआ संसद का मानसून सत्र हर दिन हंगामे की भेंट चढ़ रहा है। इसी क्रम में सोमवार को राज्यसभा में कई विपक्षी सांसदों ने मणिपुर के मुद्दे पर केंद्र के जवाब के दौरान हंगामा किया। कार्यवाही बाधित होते देख सभापति ने आम आदमी पार्टी के नेता sanjay singh को, सांसद को मानसून सत्र के लिए निलंबित कर दिया। पूरे मानसून सत्र के लिए sanjay singh निलंबित हो गए। sanjay singh के निलंबन के विरोध में कई सांसद अब धरने पर बैठ गए हैं। इस बीच हमने ये जानना जरूरी समझा कि आम आदमी पार्टी के सांसद संजय का मामला दरअसल है क्या और सांसदों को सस्पेंड कौन कर सकता है, इसके क्या नियम हैं और निलंबन खत्म कैसे होता है। एक बात और हम अपनी इस रिपोर्ट में आपको बताएँगे कि पहले किन-किन सांसदों का ऐसे ही निलंबन हुआ है। सबसे पहले चूँकि शुरुआत sanjay singh के निलंबन से हुई है तो उसमें संक्षेप में आपको जानकारी दे दें। राज्यसभा में सोमवार को मणिपुर मुद्दे पर सदन में विपक्ष के विरोध के दौरान आप सांसद sanjay singh को उनके बुरे व्यवहार के लिए मानसून सत्र की शेष अवधि के लिए निलंबित कर दिया गया है। यानी अब जितने दिन भी मानसून सत्र चलेगा वो निलंबित रहेंगे। सदन के नेता पीयूष गोयल ने उन्हें निलंबित करने का प्रस्ताव रखा, जिसे संसद ने, सदन ने स्वीकार किया। प्रस्ताव पेश होने से पहले राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने sanjay singh को उनके बुरे व्यवहार के लिए चेतावनी दी थी। वो राज्यसभा में दूसरे विपक्षी दलों के साथ मणिपुर के मुद्दे को लेकर लगातार प्रदर्शन कर रहे थे, वेल तक पहुँच गए थे। निलंबित होने के बाद sanjay singh ने कहा कि वो अपना विरोध जारी रखेंगे क्योंकि सरकार मणिपुर के मामले पर बोलने को तैयार नहीं है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री संसद में मणिपुर में हिंसा पर क्यों नहीं बोल रहे हैं? प्रधानमंत्री संसद में इस पर बोलने के लिए तैयार नहीं है कि सरकार इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए तैयार है या नहीं। मैं इस मुद्दे पर अपना विरोध जारी रखूँगा। ये तो बात हो गई sanjay singh की। अब जरा समझिए कि सदन में यानी लोकसभा और राज्यसभा में सांसदों को कौन निलंबित कर सकता है, नियम क्या कहता है। दरअसल लोकसभा अध्यक्ष और राज्यसभा के सभापति पीठासीन अधिकारी के रूप में कार्य करते हैं। इनकी सदन में शांति बनाए रखने की जिम्मेदारी होती है ताकि इसका संचालन सुचारू रूप से चल सके। यह सुनिश्चित करने के लिए कार्यवाही उचित तरीके से चले, अध्यक्ष या सभापति के पास किसी भी सदन को छोड़ने का आदेश देने का अधिकार होता है। सांसदों के निलंबन के नियम भी कुछ निर्धारित किए गए हैं, जिनमें कि नियम 373 कहता है कि अध्यक्ष के पास ये अधिकार है कि यदि कोई सदस्य बुरा व्यवहार करता है तो उसे तुरंत सदन छोड़ने के लिए कहा जा सके। जिन सदस्यों को जाने का आदेश दिया गया है उन्हें तुरंत चले जाना चाहिए और बाकी के लिए, बाकी बैठक के लिए उन्हें वापस नहीं आना चाहिए। ये हो गया नियम 373। इसी तरह नियम 374 भी है। इसके तहत अध्यक्ष ऐसे सदस्य का नाम ले सकता है जो अध्यक्ष के आदेश की अवज्ञा करते हुए, अनुचित तरीके से कार्य करते हुए लगातार जानबूझकर सदन की कार्यवाही में बाधा डालता हो। इस नियम के अनुसार जिस सदस्य को निलंबित किया गया है उसे तुरंत सदन छोड़ना पड़ेगा। नियम तीन ए, इस नियम को दिसंबर 2001 में नियम पुस्तिका में शामिल किया गया था कुछ सालों पहले। घोर उल्लंघन या गंभीर आरोप के मामले में अध्यक्ष द्वारा नामित किए जाने पर सदस्य को तुरंत खुद से लगातार पाँच बैठकों या सत्र की अवधि जो भी उसमें कम दिखाई पड़ेगी उससे सेवा के, सदन से सेवा के लिए निलंबित कर दिया जाएगा। इसी तरह नियम 255 जो कि राज्यसभा से जुड़ा हुआ है, वो ये कहता है कि सदन का पीठासीन अधिकारी राज्यसभा की प्रक्रिया के सामान्य नियमों के 255 के तहत संसद सदस्य का निलंबन लागू कर सकता है। नियम 256 जो कि राज्यसभा के लिए ही है, ये सदस्यों के निलंबन का प्रावधान करता है। सभापति किसी सांसद को सत्र के शेष समय से अधिक की अवधि के लिए संसद से निलंबित कर सकते हैं। ये होता है निलंबन का पूरा नियम जो कि बाकायदे लिखा गया है। अब समझिए कि निलंबन के बाद आखिर क्या होता है। दरअसल निलंबन की अधिकतम अवधि शेष सत्र के लिए होती है। जो सदस्य निलंबित हैं वो चैम्बर में प्रवेश करने या समिति की बैठकों में भाग नहीं ले सकेंगे। वो चर्चा या प्रस्तुतिकरण के लिए नोटिस नहीं दे सकते। इसके अलावा सदस्य अपने सवालों का जवाब पाने का अधिकार भी खो देता है। निलंबन खत्म कैसे होता है, यह भी आपके जहन में सवाल आ रहा होगा। दरअसल अध्यक्ष को किसी सदस्य को निलंबित करने का अधिकार है, लेकिन इस आदेश को रद्द करने का अधिकार उसमें निहित नहीं है। यह बड़ी बात है। यदि सदन चाहे तो यह निलंबन रद्द करने का प्रस्ताव लेकर निर्णय ले सकती है। इसलिए निलंबन तो हो जाता है, लेकिन अगर वापसी करनी है तो सदन के दूसरे सदस्य प्रस्ताव करके वापसी भी करा सकते हैं। ऐसा कोई पहली मौका, पहली बार नहीं हुआ, ये कोई पहला मौका नहीं है जब sanjay singh का निलंबन हुआ। इससे पहले कई ऐसे सांसद हैं जिनका निलंबन हुआ और जिसकी चर्चा जमकर हुई। उन्नीस सौ नवासी की बात है, 15 मार्च उन्नीस सौ नवासी को तिरसठ लोकसभा सांसदों को एक सप्ताह के लिए निलंबित कर दिया गया था। सांसदों ने पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या की जाँच कराने वाले ठक्कर आयोग की रिपोर्ट का जोरदार विरोध किया था, जिसके बाद इन सभी को सदन से बाहर किया गया। 2010 का मामला, सात राज्यसभा सदस्यों को उस वक्त निलंबित किया गया था। महिला आरक्षण विधेयक पर उनके बुरे व्यवहार के लिए उन्हें सस्पेंड किया गया था। 2012 में भी ऐसा ही एक बार हुआ, आठ लोकसभा सांसद निलंबित किए गए थे और यह कार्रवाई काफी अलग तरीके की थी, क्योंकि तत्कालीन यूपीए सरकार ने तेलंगाना के मुद्दे पर सदन की कार्रवाई में बाधा डालने के लिए अपने ही आठ कांग्रेस सांसदों को निलंबित किया था। सभी आठ सांसद तेलंगाना क्षेत्र से थे और अलग राज्य की मांग कर रहे थे। 2013 वो साल था जब 12 लोकसभा सदस्यों को निलंबित किया गया। तत्कालीन अध्यक्ष मीरा कुमार ने लगातार व्यवधान पैदा करने के लिए आंध्र प्रदेश के 12 सदस्यों को सदन से पाँच दिनों के लिए निलंबित कर दिया। सदस्य आंध्र प्रदेश से तेलंगाना के गठन का विरोध कर रहे थे। 2014 अगर देखें तो 18 लोकसभा सांसदों को निलंबित किया गया था। तब स्पीकर मीरा कुमार ने तेलंगाना मुद्दे पर सदन में हंगामे के बाद आंध्र प्रदेश के 18 सांसदों को शेष सत्र के लिए निलंबित कर दिया था। 2015 में भी ऐसा मौका आया जब 25 लोकसभा सदस्य निलंबित किए गए थे। सांसदों को तख्तियाँ दिखाकर और नारे लगाकर सदन में लगातार जानबूझकर बाधा डालने के लिए निलंबित किया गया था।
2019 हाल ही में 45 लोकसभा सांसदों को दो दिन के लिए निलंबित किया गया था। तत्कालीन अध्यक्ष सुमित्रा महाजन ने टीडीपी और एआईएडीएमके के 45 सदस्यों को कई दिनों तक कार्यवाही बाधित करने के बाद निलंबित कर दिया। सुमित्रा ने सबसे पहले अन्ना द्रमुक के 24 सदस्यों को लगातार पाँच बैठकों के लिए निलंबित किया और एक दिन बाद अन्ना द्रमुक और टीडीपी के 21 और सदस्यों को वाईएसआर कांग्रेस के एक सदस्य को भी निलंबित कर दिया। 2020 में आठ राज्यसभा सांसदों को निलंबित किया गया था। दो कृषि विधेयकों के पारित होने के दौरान बुरे व्यवहार के लिए इन्हें एक सप्ताह के लिए निलंबन झेलना पड़ा था। फिर साल 2021 था जब नवंबर में 12 राज्यसभा सदस्य निलंबित कर दिए गए। संसद के मानसून सत्र के दौरान किए गए बुरे और हिंसक व्यवहार के लिए सदस्यों को शेष शीतकालीन सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया था। 2022 जुलाई में 23 लोकसभा और 4 राज्यसभा सदस्य निलंबित कर दिए गए थे। संसद के मानसून सत्र के दौरान किए गए बुरे और हिंसक व्यवहार के लिए सदस्यों को शेष शीतकालीन सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया था। यानी निलंबन का ये कोई पहला मामला नहीं है, लेकिन मणिपुर हिंसा के बाद से लगातार विपक्ष बहस के लिए तैयार है। हालाँकि अमित शाह, गृहमंत्री अमित शाह भी ये बात कह चुके हैं कि बहस करें, उसका जवाब सरकार की तरफ से दिया जाएगा। लेकिन लगातार 20 जुलाई से शुरू हुआ संसद का सत्र हंगामे की भेंट चढ़ रहा है। इस बीच sanjay singh के निलंबन के बाद विपक्ष और तेजी से मुखर होता दिख रहा है। रात भर संसद के परिसर में ही इसके विरोध में तमाम विपक्षी दल के नेता बैठे रहे और अभी लगातार ये जो विरोध है उनका वो जारी है। इस बीच लगातार भाजपा की तरफ से, बीजेपी की तरफ से, सरकार की तरफ से ये कहा जा रहा है कि आप सदन में आइए, बहस करिए, हम उसका जवाब देंगे कि दरअसल मणिपुर हिंसा का पूरा मामला है क्या।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, channel सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।